Hello guys, welcome to my YouTube channel physics with M H. Guys आज के लेक्चर में हम electric potential को पढ़ेंगे अपने प्रीवियस नॉलेज को थोड़ा सा यूज़ करके गाइज, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। लेट सपोज गाइज ये हमारे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है गाइज, ठीक है। इसके ऊपर चार्जेस हैं, इस प्लेट के ऊपर पॉजिटिव, इस प्लेट के ऊपर नेगेटिव चार्जेस हैं और एक electric field एस्टेब्लिश हो चुका है यहाँ पर गाइज, ठीक है, और इसकी डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ है। अब गाइज थोड़ा सा क्या करते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है, और इस पॉजिटिव चार्ज को मैं इस पॉइंट ए के ऊपर छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो ये पॉजिटिव चार्ज अपनी नेचर की वजह से क्या करेगा, इस पॉजिटिव चार्ज से दूर भागेगा, electric field के डायरेक्शन में भागेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव चार्ज की तरफ भागेगा। क्यों भाई, क्यों? इस बात को समझने के लिए देखें, ये हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है जिसका कुछ ना कुछ मैस है गाइस, ठीक है, और ये जो बोर्ड है ये हमारे पास ग्राउंड सरफेस है, ठीक है। इसको मैं यहाँ से इधर तक लेकर आता हूँ गाइस, ठीक है। अब इसको मैं जब छोड़ूंगा तो नीचे जाएगा, जब इसको मैं यहाँ से छोड़ूंगा तो नीचे जाएगा, जब इस चार्ज को मैं यहाँ से छोड़ूंगा तो ये इधर जाएगा, यानी कि इसके पास काइनेटिक एनर्जी आएगी। यानी कि जब इस ऑब्जेक्ट को मैं इधर से छोड़ता हूँ तो इसके पास काइनेटिक एनर्जी आती है गाइस, ठीक है। क्यों? ये काइनेटिक एनर्जी इस ऑब्जेक्ट के केस में इसके पास स्टोर थी एज अ potential energy, वो potential energy अब वो कन्वर्ट हो रही है किस चीज़ में, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। सेम कहानी यहाँ पर भी है कि इस चार्ज के पास यहाँ पर potential energy है। कौन सी एनर्जी है? potential energy है। वो potential energy अब काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, यानी कि ऑब्जेक्ट के पास ग्रेविटेशनल फील्ड में उसकी कॉन्फ़िगरेशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसको हम कहते हैं ग्रेविटेशनल potential energy, ठीक है। और इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से electric field में कॉन्फ़िगरेशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसको हम कहते हैं electric potential energy गाइस, ठीक है। तो electric potential energy का कंसेप्ट यहाँ से क्लियर होगा हो गया कि potential energy है किसी चार्ज के पास एक फील्ड के अंदर उसकी कॉन्फ़िगरेशन की वजह से। अब जो जो ये चार्ज यहाँ से दूर दूर जाएगा इसकी potential energy कम होती जाएगी, कम होती जाएगी। जिस तरह ये ऑब्जेक्ट इस पोजीशन से डाउनवर्ड की तरफ जाता है, नीचे की तरफ जाता है, तो इसकी potential energy कम होती है, कम होती है और काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है। यही केस यहाँ पर भी है कि चार्ज यहाँ से भागेगा भागेगा, इसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती जाएगी और potential energy कम होती जाएगी गाइस, ठीक है। तो किसी इलेक्ट्रिक चार्ज की वजह से उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन होती है electric field में, उस कॉन्फ़िगरेशन की वजह से जो इसके पास एनर्जी होती है, Physics के टर्मिनोलॉजी में, इलेक्ट्रोस्टैटिक के टर्मिनोलॉजी में हम उसको कहते हैं electric potential energy गाइस, ठीक है। और उसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि ये पॉइंट ए है, इसके पास यहाँ पर एक एनर्जी है यू ए, उसको हम कहेंगे। अच्छा, पॉइंट बी भी आप देखें वो भी electric field के अंदर ही लाई करता है, तो electric field ये जो पॉइंट बी है electric field बी के ऊपर भी है, इस चार्ज के साथ इस बी के ऊपर भी एनर्जी होगी, तो उसको हम कहेंगे यू बी कहेंगे गाइस, ठीक है। अच्छा, अब हम एक काम करते हैं, दोनों में जो चेंज होगा, दोनों में जो चेंज होगा वो क्या होगा गाइस, दोनों में चेंज होगा डेल यू, और डेल यू बराबर होगा U B minus U A भी आप लिख सकते हैं और इसको आप U A minus U B भी आप लिख सकते हैं गाइस, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, electric potential जो कि मेन टॉपिक हमारा ये है, इस चार्ज को इस पॉइंट बी से उठाना है और पॉइंट ए की ऊपर लाना है। खुद तो वो आएगा नहीं उसकी नेचर की वजह से, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव को क्या करता है, रिपेल करता है। तो इसको ज़बरदस्ती यहाँ से उठाना होगा, यहाँ पर लाना होगा। एक एक्सटर्नल एजेंट आएगा, हम आएँगे, कोई और चीज़ आएगा, इस चार्ज को उठाएगा और इस पॉइंट ए की ऊपर लाएगा। तो क्या करेगा गाइस, वो एजेंट क्या करेगा, वो एजेंट एक्चुअल में क्या करेगा, वर्क डन करेगा। इस चार्ज के ऊपर पॉइंट बी से उठाकर पॉइंट ए के ऊपर लाने के लिए वो एजेंट क्या करेगा, वर्क डन करेगा, यानी कि work done from B to A. अच्छा, ऐसा करने से नतीजतन क्या होगा, ऐसा जब हो जाएगा तो नतीजतन हमें क्या मिलेगा, हमें जस्ट क्या मिल जाएगा guys, change in potential energy मिल जाएगा। यानी कि इस पॉइंट बी से हमने इसको उठाया, इस पॉइंट बी के ऊपर इसके साथ थी कुछ ना कुछ एनर्जी और उस पर हमने वर्क डन किया, पॉइंट ए के ऊपर लाया, तो इस वर्क डन की वजह से उसकी potential energy में चेंज आ गई, ठीक है। यानी कि वर्क डन जो है वो जस्ट क्या करता है, चेंज लाता है गाइस, ठीक है। अच्छा, मैं अगर इसको यहाँ पर क्यू के ऊपर डिवाइड करूँ, लेट सपोज ये जो चार्ज है इसको जो मैं मूव कर रहा हूँ इसका नाम क्यू है, क्या है, क्यू है, तो मुझे इस साइड को भी क्यू के ऊपर डिवाइड करना पड़ेगा, इस साइड को भी क्यू के ऊपर डिवाइड करना पड़ेगा। और मैथमेटिक्स ये तरीका हमें अलाउ करता है। जिस तरह गाइज ये ट्वेंटी है, इसको मैं दो के ऊपर डिवाइड करता हूँ तो टेन जवाब आता है। अब जो ऑपरेशन मैं यहाँ पर परफॉर्म करता हूँ वही ऑपरेशन अगर मैं यहाँ पर परफॉर्म करूँ तो इस इक्वलिटी के सिंबल को मैं रख सकता हूँ, बसूरत दिगर नहीं रख सकता गाइस, ठीक है। बीस डिवाइड बाई दो दस, दस डिवाइड बाई दो पाँच, दस डिवाइड बाई दो पाँच, तो पाँच बराबर पाँच, ठीक है। यानी कि जो ऑपरेशन डिवाइड बाई टू यहाँ पर मैंने परफॉर्म किया, सेम कहानी यहाँ पर, इस वर्क डन को मैंने क्यू के ऊपर यहाँ पर भी डिवाइड किया, यहाँ पर भी डिवाइड किया गया, ठीक है। अब ये जो चीज़ है ना, वर्क डन आपको तो पता है कि जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, जब हम फोर्स अप्लाई करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट कवर होता है, तो हम कहते हैं वर्क डन हो चुका है गाइस, ठीक है। तो हम कुछ ना कुछ फोर्स अप्लाई करेंगे opposite to the electric force guys, ठीक है। यानी कि electric field की डायरेक्शन ये है, चार्ज को हम छोड़ देते हैं तो वो इस साइड आता है, ठीक है। इसको इस साइड मूव करने के लिए बाहर से कोई एजेंट फोर्स लगाएगा गाइस, ठीक है। किस पर लगाया, इस चार्ज के ऊपर, यानी कि इस चार्ज के ऊपर वर्क डन किया और वो work done per unit charge जब हम लिखेंगे तो इसको Physics की टर्मिनोलॉजी में या पार्टिकुलरली इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक के टर्मिनोलॉजी में हम कहते हैं electric potential, और उसको हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं गाइस, ठीक है। यानी कि electric potential की डिफिनीशन अब क्या हो गई, work done per unit charge. और ऐसा करने से क्या होगा, वो चार्ज की potential energy में चेंज आ जाएगा गाइस, ठीक है। यानी कि इस चीज़ को आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि ये जो electric potential है वी, इसको मैं इस तरह लिख सकता हूँ work done from B to A divide by क्यू, ठीक है। अच्छा, एक बात यहाँ पर मैं और ऐड करना चाहता हूँ और वो ये है गाइस कि ये जो हम वर्क डन करेंगे, फोर्स अप्लाई करेंगे, कितना फोर्स अप्लाई करेंगे गाइस, ठीक है, ये बात मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बात को देखें। ये जो हम फोर्स अप्लाई करेंगे, ये कितना फोर्स अप्लाई करेंगे, जितना कि फोर्स यहाँ पर कूलम्बिक फोर्स इस चार्ज के ऊपर इस साइड लग रहा है, उसी सेम मैग्नीट्यूड में हम इसके ऊपर फोर्स लगाएंगे और ये अगर इस तरफ से इस तरफ क्या करें, मोशन करें, तो इसके ऊपर वर्क डन होगा गाइस, ठीक है। और इस केस को इलेक्ट्रोस्टैटिक के टर्मिनोलॉजी में कहते हैं कि इस चार्ज को इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम में रखते हुए जब हम इसके ऊपर वर्क डन करते हैं inside the electric field from one point to another point, इस चीज़ को हम कहते हैं electric potential, electric potential या potential difference गाइस, ठीक है। जस्ट इतना समझना है। तो electric potential के बारे में आपने क्या सुना, क्या समझा, जस्ट ये वर्क डन के सिवा कोई भी चीज़ नहीं है गाइस, बस इतना आप याद रखिएगा। Work done per unit charge inside the electric field is called electric potential guys, ठीक है, इतना काफी है। अब इसकी यूनिट को डिस्कस करते हैं और फिर potential difference को डिस्कस करते हैं और इस टॉपिक को फिर क्लोज कर देते हैं। देखें, आपने तो ये देख लिया गाइस कि electric potential को अगर हम वी से रिप्रेजेंट करें, किस चीज़ से, वी से रिप्रेजेंट करें, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक की टर्मिनोलॉजी में इससे मुराद work done per unit charge होता है। और work done per unit charge होने की वजह से जो नतीजतन हमें जो चीज़ मिल जाता है वो ये होता है कि इस इलेक्ट्रिक चार्ज की electric potential energy में चेंज आ जाता है गाइस, ठीक है, इसका मतलब ये है। अब ये चूंकि एक फिजिकल क्वांटिटी बन गई, फिजिकल क्वांटिटी बन गई का मतलब ये है कि इसके पास कुछ ना कुछ यूनिट होना चाहिए, तो इसका यूनिट अब हम देखेंगे। इस electric potential को हमने जिस तरह वर्क डन को सिंबल डब्ल्यू दिया है और एनर्जी को सिंबल यू दिया है, तो electric potential को सिंबल वी दिया है, तो वी इज इक्वल टू, ये वर्क डन का यूनिट क्या होता है, जूल होता है, कैपिटल जे से रिप्रेजेंट करते हैं, डिवाइड बाय चार्ज का यूनिट क्या होता है, कूलम होता है गाइस, ठीक है। इसी तरीके से potential energy, एनर्जी है वर्क डन का यूनिट और potential energy का यूनिट सेम और चार्ज का यूनिट ये गाइस, ठीक है। जब भी आपको आज के बाद इलेक्ट्रोस्टैटिक में या Physics में या किसी भी जगह पर जूल पर कूलम नजर आ जाए ना, तो उसको वोल्ट का नाम दे दो, इस चीज का नाम दे दो, वोल्ट का नाम दे दो गाइस, ठीक है। जिस तरह आपको केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर नजर आता है उसको आप न्यूटन का नाम देते हो गाइस, ठीक है, सही है ना। इसी तरीके से, इसी तरीके जिस तरह आपको न्यूटन मीटर नजर आता है गाइस, ठीक है, अगर वर्क डन की बात हुई तो उसको आप जूल कहते हैं, क्या कहते हैं, जूल कहते हैं गाइस, ठीक है। तो इसी तरीके से जब आपको जूल पर कूलम की बात नजर आ जाए तो उसको वोल्ट कह दो गाइस, ठीक है। यानी कि मतलब ये हुआ कि electric potential का जो यूनिट है वो वोल्ट है गाइस, ठीक है, और वोल्ट बराबर होता है joule per coulomb. Work done, work done per unit charge, जब एक जूल वर्क डन हो गया किसी चार्ज के ऊपर और उसका मैग्नीट्यूड वन कूलम है, तो हम कहेंगे कि electric potential जो है वो क्या है, वन वोल्ट है, या चार्ज की potential energy में जो चेंज आ गया है वो वन वोल्ट है गाइस, ठीक है।
जाउल पर कूलम, यानी कि चार्ज की एनर्जी में चेंज आ गया, चार्ज कूलम गाइस, ठीक है, और एनर्जी जूल, जूल पर कूलम। जब एक जूल वर्क डन हम करते हैं किसी यूनिट चार्ज के ऊपर तो हमारे पास जो electric potential हो जाता है वो वन वोल्ट हो जाता है गाइस, ठीक है। दो टर्मिनोलॉजीज हैं गाइस, उसमें अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। उसमें एक टर्मिनोलॉजी electric potential है और इसके साथ एक है potential difference का। इन दोनों में फ़र्क क्या है गाइस, ठीक है। इसको समझने के लिए आप ये देखें, ये जो हमारे पास electric potential जिसको अभी हमने कहा वो है is V is equal to work done divide by charge, ठीक है। इतना तो आप अभी तक मान चुके हैं, ठीक है। अब देखें इस वर्क डन को अगर हम एक ऐसे पॉइंट से करें जो कि इनफाइनाइट डिस्टेंस पे है गाइस, ठीक है। इस बात को समझने के लिए आप यूँ देखें, देखें ये हमारे पास वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मेस, इसको हम इस ग्राउंड सरफेस से ऊपर ले लेके जाते हैं गाइस, ठीक है। तो इसकी potential energy क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी गाइस, ठीक है। अच्छा, इस तरह ऊपर जाते हुए जाते हुए जाते हुए हमें एक ऐसा पॉइंट मिल जाएगा कि वो इस अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर होगा गाइस, ठीक है। जब ये ऑब्जेक्ट ऊपर जाते हुए इसकी potential energy इंक्रीज होती गई, इंक्रीज होती गई, जो ही ये अर्थ के फील्ड से निकल गया, पता नहीं कौन से पॉइंट पे वो निकल जाता है, तो इसकी potential energy in the configuration of gravitational field क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बात समझ में आ रही है गाइस कि नहीं? देखें फिर से देखें, ये ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ जा रहा है ग्रेविटेशनल फील्ड में, लेकिन जो ही ये ग्रेविटेशनल फील्ड से निकल जाएगा, अब आप इसको छोड़ेंगे तो वो वापस नहीं आएगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड से बेचारा क्या हो गया, बाहर हो गया गाइस, ठीक है। और इसकी अब कोई कॉन्फ़िगरेशन ही नहीं रही ग्रेविटेशनल फील्ड अर्थ की अंदर, तो अर्थ की वजह से जो इसकी potential energy थी वो भी क्या होगी। अब ऐसा पॉइंट अर्थ से ऊपर कहाँ पर लाई करता है हमें नहीं पता, तो हम उसको कहते हैं ऐसा पॉइंट इन्फिनिटी पर लाई करता है। कहाँ पर लाई करता है? इन्फिनिटी पर। सेम यही कहानी अगर हम इस चार्ज के ऊपर यहाँ पर लागू करें, अप्लाई करें, ठीक है, तो क्या होगा? देखें ये एक चार्ज है, सोर्स चार्ज, इसकी वजह से electric field है तीनों डायरेक्शन में वो पहला हुआ है गाइस, ठीक है, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, लेफ्ट राइट, ठीक है। अच्छा, अब एक चार्ज पड़ा हुआ है जो कि इसके फील्ड से क्या है, बाहर है, क्या है, इसके electric field से बाहर है गाइस, ठीक है। तो electric field से बाहर है मतलब उस चार्ज के पास जो potential energy है वो क्या है, वो जीरो है। जिस तरह की ऑब्जेक्ट ऊपर गया, ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर हो गया, तो ग्रेविटेशनल फील्ड के अरेंजमेंट के अंदर, कॉन्फ़िगरेशन के अंदर उसकी potential energy क्या हो गई, जीरो हो गई। सेम टू सेम इस चार्ज ये चार्ज जो है जब इस चार्ज की फील्ड से बाहर होगा तो इस चार्ज की फील्ड के रिस्पेक्ट में इसकी potential energy क्या होगी, जीरो होगी। क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। यानी कि इस चार्ज को अगर हम इस जगह से मूव करें जहां पर इसकी potential energy और लेट सपोज वो पॉइंट बी है, ठीक है, जो कि इन्फिनिटी पर है, कहाँ पर है, इन्फिनिटी पर है, तो इसकी एनर्जी क्या होगी, जीरो होगी गाइस, ठीक है। अब जब हम इसको इधर लेकर आते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम में रखते हुए इस चार्ज को, तो ऐसे work done per unit charge को हम सिंपल कहते हैं electric potential, ठीक है गाइस। क्या कहते हैं, electric potential. अब potential difference क्या होता है इस बात पर भी मैं आता हूं, बल्कि वो हम पढ़ भी चुके हैं अब, अब से पहले वाले वो पैरेलल कैपेसिटर के केस में, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। ये हमारे पास एक electric field है गाइस, ठीक है। electric field इस डायरेक्शन में है, ठीक, इस डायरेक्शन में। ये हमारे पास पॉइंट ए है। इस electric field के अंदर ही, इस electric field के अंदर ही हमारे पास एक दूसरा पॉइंट है, लेट सपोज ये वाला है बी। इस बी के ऊपर यहाँ पर एक चार्ज पड़ा हुआ है, उस चार्ज को हम लेकर आते हैं पॉइंट ए के ऊपर। तो जब हम वर्क डन करते हैं किसी यूनिट चार्ज के ऊपर inside the electric field in such a way that we want to move the charge Q from point B to point A inside the electric field, तो ऐसे वर्क डन को हम कहते हैं potential difference. क्या कहते हैं, potential. हम इस जगह से लाते हैं कि उस जगह पर उसकी potential energy due to this charge वो क्या है, जीरो है। Due to this charge field वो क्या है, जीरो है। अब हम उसको इस चार्ज की फील्ड में लेकर आते हैं तो जो हम वर्क डन करेंगे उसको हम electric potential कहेंगे गाइस, ठीक है। और potential difference क्या होगा, inside the electric field, point B भी इनसाइड द electric field है और पॉइंट ए भी इनसाइड द electric field है। इनसाइड द electric field जब हम वर्क डन करते हैं किसी यूनिट चार्ज के ऊपर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ, तो ऐसे वर्क डन को इलेक्ट्रोस्टैटिक या Physics के टर्मिनोलॉजी में कहते हैं potential difference. है दोनों ही वर्क डन है, दोनों ही चार्ज के ऊपर, तो दोनों का यूनिट क्या होगा, सेम होगा। electric potential का यूनिट भी वोल्ट, potential difference का यूनिट भी वोल्ट, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि एक को हम बाहर से लेकर आते हैं, ठीक है, यानी कि इन्फिनिटी से, कहाँ से, इन्फिनिटी से, और एक को हम इनसाइड द electric field क्या करते हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ क्या करते हैं, मूव करते हैं। तो आज के लेक्चर में electric potential के हवाले से या potential difference के हवाले से या potential, electric potential energy के हवाले से इतना ही काफ़ी था। नेक्स्ट लेक्चर में हम potential ग्रेडियंट को पढ़ेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अपने इस यूट्यूब चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।